Hello students, this is our science class. Uh, we are doing chapter structure of atom of chemistry. That is the last chapter. We are doing a basic. तो हमने स्ट्रक्चर ऑफ एटम के बारे में क्या पढ़ा था कि smallest invisible, indivisible and indestructible part of matter, कि जो एटम है वो क्या है, स्मॉलेस्ट है, सबसे छोटा पार्ट है, इनविजिबल है जो दिखाई नहीं देता, इनडिविजिबल है जिसे हम आगे डिवाइड नहीं कर सकते, एंड इनडिस्ट्रक्टिबल का क्या मीनिंग है कि हम उसे आगे और तोड़ नहीं सकते, ऐसा पार्ट है वो मैटर का। ठीक है, उसके बाद उसके और पार्टिकल्स या पार्ट्स के बारे में हमें जानने को मिला कि अगर हम सोचे कि ये एटम है तो इसके सेंटर में न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में क्या होते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, और बाहर कुछ ऑर्बिट होते हैं और ऑर्बिट में मूव कौन करता है, इलेक्ट्रॉन मूव करता है। ठीक है, तो जब हमने सब एटॉमिक पार्ट्स कौन-कौन से हैं, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, जिसमें से न्यूट्रॉन और प्रोटॉन सेंटर में होते हैं, इसलिए इनको कलेक्टिवली क्या कहते हैं, न्यूक्लियस में होते हैं, ये दोनों न्यूक्लियॉन्स भी बोलते हैं। ठीक है, अब न्यूट्रॉन्स पे कोई चार्ज नहीं होता, प्रोटॉन्स पे पॉजिटिव चार्ज होता है जिसकी वैल्यू होती है one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb, and electron पे होता है नेगेटिव चार्ज होता है, वही सेम वैल्यू होती है जो प्रोटॉन की है, लेकिन ये नेगेटिव में है और ये पॉजिटिव में होती है one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb. अब यहाँ ये कोलम क्या है, कोलम है ऐसा unit to measure the charge, charge measure करने की ऐसा यूनिट है। ठीक है, तो हमने पार्टिकल्स का देख लिया। अब देखिए इनके वेट, मास कितना होता है, जो न्यूट्रॉन है उनका मास होता है one point six seven into ten raise to power minus twenty seven. ये बहुत ही कम मास है क्योंकि पावर देखिए, पावर माइनस में है, मतलब इसको टेन वन के आगे जब हम ट्वेंटी सेवन जीरो लगाएं तो उससे डिवाइड करना है इसको। ठीक है, और इलेक्ट्रॉन का कितना चार्ज, अ, वेट मास है, nine point one into ten raise to power minus thirty one, मतलब इलेक्ट्रॉन का तो और भी कम हो गया न्यूट्रॉन से। ठीक है, मतलब अगर हम बात करें कि यहाँ वेट किसका है, किसका मास है, तो हम कहेंगे न्यूक्लियर, न्यूट्रॉन्स का मास होता है। जब मास की बात करती है तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को देखा जाता है। अब इनकी डिस्कवरी किस किसने की थी ये भी देखना है। न्यूट्रॉन्स की डिस्कवरी चैडविक ने की है, प्रोटॉन्स की डिस्कवरी गोल्डस्टीन ने की है, इलेक्ट्रॉन्स की डिस्कवरी जे जे थॉम्सन ने की है। और ये आपको याद रखने हैं इनकी डिस्कवरी किसने की है। फिर से बता रही हूँ, न्यूट्रॉन्स की चैडविक ने की है, प्रोटॉन्स की गोल्डस्टीन ने की है, इलेक्ट्रॉन्स की जे जे थॉम्सन ने की है। हम इनके मॉडल पढ़ेंगे इस चैप्टर में।
अब प्रोटॉन्स का दूसरा नाम क्या है? कैनल रेज भी कहते हैं इनको, प्रोटॉन्स को कैनल रेज कहते हैं, इलेक्ट्रॉन को कैथोड रे कहते हैं। याद रखना ये इनके दूसरे नाम हैं, इनको इन नाम से भी इंडिकेट किया जाता है। अब पढ़ते हैं हम एटॉमिक नंबर और मास नंबर के बारे में। अब एग्जाम्पल लेते हैं हम सोडियम का। सोडियम में पता है हमें इलेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं, इलेवन प्रोटॉन होते हैं। प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन तो सेम होते हैं, नंबर इनका सेम होता है किसी भी एटम में। और इसमें न्यूट्रॉन कितने हैं? ट्वेल्व न्यूट्रॉन होते हैं। इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज और न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता। इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स किसी भी एटम में इक्वल होते हैं, एक दूसरे को ये चार्ज अगर चार्ज है वो एक दूसरे को न्यूट्रल भी कर देते हैं, इन पे कोई चार्ज नहीं होता तो हम कहते हैं कि वो बैलेंस कैसे है। इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन्स किसी भी एटम में इक्वल होते हैं। इसका फैक्ट क्या है कि ये ओवरऑल चार्ज जीरो हो जाता है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन सेम है नंबर में, तो वो एक दूसरे के चार्ज को कैंसिल कर देते हैं। न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज होता ही नहीं है, इसीलिए ओवरऑल चार्ज है किसी भी एटम का वो जीरो होता है या मतलब नहीं होता कह सकते हैं हम। तो अब देखते हैं कि एटॉमिक नंबर क्या होता है। एटॉमिक नंबर होता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, किसी भी एटम में कितने इलेक्ट्रॉन हैं या फिर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन, क्योंकि इनका नंबर सेम होता है, या तो इलेक्ट्रॉन देख लो उसमें कितने हैं या उसमें प्रोटॉन देख लो कितने हैं present in atom of given element. मतलब किसी भी एटम में कितने, अगर हम यहाँ सोडियम की बात करते हैं, हमें पता है सोडियम में इलेवन इलेक्ट्रॉन या इलेवन प्रोटॉन है, तो सोडियम का एटॉमिक नंबर जेड से इंडिकेट करते हैं एटॉमिक नंबर को, तो वो कितना आ जाएगा, इलेवन आ जाएगा एटॉमिक नंबर। ठीक है, अगर हम मास नंबर की बात करें, मास नंबर क्या होता है? Total number of protons and neutrons. अभी हमने स्ट्रक्चर में देखा था कि जो सेंटर में न्यूक्लियस है उस न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों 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 देखे जाते हैं। ठीक है, तो अगर हम मास की बात करें तो मास किसका होता है, हमने अभी वैल्यू भी देखी, तो उसके अकॉर्डिंग न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का मास देखा जाता है। तो मास नंबर क्या होगा, total number of protons and neutrons. The sum of, definition क्या होगी मास नंबर की, the sum of total number of protons and that of neutron. मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मास को अगर हम टोटल कर दें तो वो हमें क्या मिलेगा, मास नंबर। जबकि एटॉमिक नंबर में हमने सिर्फ इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन्स देखे थे। अब जैसे सोडियम की बात करें, हमें पता है यहाँ इलेवन प्रोटॉन है और ट्वेल्व न्यूट्रॉन है, अगर हम इनको टोटल कर दें तो सोडियम का मास नंबर क्या हो गया, ट्वेंटी थ्री, और एटॉमिक नंबर क्या था, इलेवन।
ठीक है, समझ में आ गया, डिफरेंस भी हो गया। आगे हम मॉडल्स पढ़ेंगे, रदरफोर्ड का मॉडल है, थॉमसन मॉडल है, वो हम देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में वीडियो में।